Binary to decimal को देखेंगे। कोई भी एक Binary नंबर दिया हुआ रहेगा, उसका रिलीवेंट Decimal नंबर क्या होगा उसको फाइंड करने की कोशिश करेंगे। तो हम जानते हैं, ये डायग्राम से देखो, यहाँ पे एक Binary नंबर हमें दिया हुआ रहेगा, ठीक है, वन ज़ीरो वन ज़ीरो एक Binary नंबर है। इसका इक्विवेलेंट जो भी Decimal नंबर होता है वो हमें पता है टेन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे अब इसको करते कैसे हैं, जब हमें निकालना होता है तो अब देखो यहाँ पे जो वन ज़ीरो वन ज़ीरो वो Binary फॉर्म में है, अभी अभी हमें उसका Decimal फाइंड करना है। तो अब यहाँ पे देखो, जब भी Binary से Decimal करना होता है ना, तो जितने भी डिजिट होते हैं उस Binary नंबर में, जैसे यहाँ पे देखो चार डिजिट है, ठीक है, चार डिजिट कौन कौन से, एक वन है, एक जीरो है, फिर वन है, फिर जीरो है। अब इन सब का अगर हम रिलेटिव पोजीशन देखें तो पोजीशन देखें तो one one two three four चार पोजीशन का है, लेकिन जब रिलेटिव पोजीशन की बात करते हैं तो हम इसे में राइट टू लेफ्ट काउंट करते हैं और जो स्टार्टिंग होता है वो हम जीरो से करते हैं। तो जीरो, ये वन, ये टू और ये थ्री। तो पोजीशन देखा जाए तो जो जीरो है उसका पोजीशन जीरो है, जो वन है उसका पोजीशन वन है, फिर जो जीरो है उसका पोजीशन टू है और जो वन है उसका पोजीशन थ्री है। तो ये जो पोजीशन होता है ना उसको क्या करते हैं, ये नंबर से पहले तो इस नंबर को, जो नंबर होता है, लेट सपोज हम राइट साइड वाले नंबर से शुरू कर रहे हैं, ठीक है, राइट साइड वाले, तो राइट साइड में क्या है, जीरो, ठीक है, तो जीरो जीरो लेंगे, ठीक है, उस नंबर को फिर टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, टू से मल्टीप्लाई कर देंगे और जो पोजीशन की वैल्यू होगी उसको उसके पावर में रखेंगे, तो टू का पावर जीरो हो जाएगा, फिर उसको ऐड करेंगे, फिर ये जो वन है उसको भी टू से मल्टीप्लाई करेंगे और जो उसका पोजीशन का नंबर होगा वो उसको पावर में दे देंगे। सिमिलरली फिर वही करेंगे, फिर जीरो को लेंगे, फिर जीरो को लेंगे, उसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे और उसका जो पावर होगा कितना, टू, पोजीशन जो भी पोजीशन होगा वो दे देंगे। फिर थ्री को लेंगे, फिर उसको सम में रखेंगे, ठीक है, फिर थ्री को, फिर थ्री को भी टू से मल्टीप्लाई करेंगे और उसका पोजीशन क्या है, नहीं थ्री नहीं है, सॉरी सॉरी भाई, थ्री नहीं वन है, उसको किससे मल्टीप्लाई करना है, टू से, और ये जो थ्री है वो पोजीशन है, तो पोजीशन क्या है, थ्री। तो ऐसा करके जो भी अब यहाँ पे इवेलुएट करेंगे, इवेलुएट करने के बाद जो भी नंबर आएगा, ठीक है, जो भी नंबर क्या आएगा, टेन आएगा। जैसे टू का पावर थ्री क्या हो जाएगा, टू का पावर थ्री एट, ठीक है, और टू का पावर थ्री एट होगा इंटू वन तो एट ही मिलेगा। फिर टू का पावर टू फोर होगा, फोर इंटू जीरो जीरो हो जाएगा, टू का पावर वन टू मिलेगा इंटू वन तो ये फिर टू हो जाएगा, प्लस जीरो इंटू टू का पावर जीरो, टू का पावर जीरो वन होता है और one into zero something zero तो ये टेन रहेगा।
ठीक है, तो इस लॉजिक से हमें Binary to Decimal Convert करना है। अब यहाँ पे सिर्फ ट-, चार डिजिट का था Binary, अब ये मे बी पाँच का हो छः का हो, ठीक है, तो उसका हमें इक्विवेलेंट जो भी Decimal वैल्यू होगा, Decimal वैल्यू जो भी नेचुरल नंबर्स होते हैं जीरो से लेके अप टू एन, ठीक है, तो वो प्रिंट करना है। तो प्रोग्राम में चलते हैं, ठीक है। तो यहाँ हमने क्लास बनाया हुआ है Binary to Decimal का, ठीक है, मेन मेथड भी क्रिएट कर लिया है। लेट्स सपोज यूजर से हम एक नंबर लेते हैं, ठीक है, तो यूजर से लेना है तो स्कैनर क्लास को यूज करते हैं, scanner S C equal to new of scanner, ठीक है, सिस्टम डॉट इन, एक मैसेज प्रिंट कर लेते हैं, system dot out dot print L N, print L N देता हूँ, ठीक है, L N, enter a binary number, binary number, ठीक है, कोई एक Binary नंबर एंटर करना है, वो इंटीजर टाइप का होगा, एन बी ले लेता हूँ Binary को, ठीक है, Binary रख लेता हूँ, into S C dot next int, read कर लिया हमने, नंबर रीड हो गया। अब हम क्या करते हैं ना, एक मेथड क्रिएट करते हैं, मेथड क्रिएट करेंगे, ठीक है, एक मेथड होगा, ठीक है, ये मेथड क्या करेगा, ये Binary से एक जो भी Binary वैल्यू दिया जाएगा इस मेथड को, उसको Decimal में कन्वर्ट करेगा। Method for, for binary to decimal, ये जो मेथड है वो Binary से Decimal में कन्वर्ट करेगा, किसको, इस Binary नंबर को, इस Binary नंबर को कन्वर्ट करेगा। और जो, जो कन्वर्ट होगा तो ये मेथड जो कन्वर्ट करेगा उस नंबर को, तो वो रिटर्न क्या करेगा, एक इंटीजर टाइप का Decimal, Decimal, Decimal value return करेगा, ठीक है। ये जो Decimal वैल्यू आएगा उसको हमें प्रिंट कर देना है, तो system dot out dot print L N, और यहाँ पे हम दे देंगे, मैसेज देंगे Decimal of, Decimal of binary, Decimal of binary, binary ये जो Binary नंबर है उसका Decimal क्या होगा, तो इज, यहाँ पे हम Decimal को प्रिंट कर देंगे। अभी तक क्या हुआ, बस हमने यूजर से एक मैसेज प्रिंट किया कि एक Binary नंबर इनपुट करो, उसके लिए मैसेज प्रिंट हो गया। लाइन नंबर नाइन में Binary नंबर को हमने रीड कर लिया, ठीक है, और उस Binary नंबर को हम एक मेथड को पास कर दे रहे हैं, method for binary to decimal, उस मेथड को पास कर दिए, ठीक है। जब हम उसको पास कर दिए तो अब ये मेथड क्या है, प्रोसेस करके हमें एक Decimal वैल्यू प्रोवाइड करेगा। उस Decimal वैल्यू को हम यहाँ पे प्रिंट कर दे रहे हैं। तो इतना तो सिंपल सी कहानी होगी, लेकिन जो एक्चुअल में जहाँ काम है method for binary to operation जो मेथड है उसको हमने अभी तक बस डिक्लेयर किया, कॉल किया, डिफाइन नहीं किया। चलिए इसको डिफाइन करते हैं। तो कर्सर को यहाँ पे रखता हूँ मैं और यहाँ पे मैं क्रिएट करता हूँ। देखो ये जो मेथड फॉर Binary जो मेथड था वो एक जो Binary नंबर ले रहा था, सॉरी, वो कैसा था, इंटीजर टाइप का। तो यहाँ अपने आप इंटीजर टाइप का आर्ग्यूमेंट आ गया, ठीक है, आर्ग्यूमेंट का पैरामीटर बन गया। और उसका रिटर्न टाइप एक इंटीजर था, तो यहाँ पे रिटर्न टाइप इंटीजर आ गया। अब ठीक है, यहाँ तक बात सही हो गई, ठीक है। अब क्या करना है, एक्चुअल में मुझे ऑपरेशन करना है इस नंबर पे, ठीक है। लेट्स सपोज अभी हमारे पास वन जीरो वन जीरो है, यूजर ने इनपुट कर दिया था वन जीरो वन जीरो, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इस वन जीरो वन जीरो से हमें जीरो का पोजीशन चाहिए, वन टू थ्री। अब इसमें कुछ भी हो सकता है ना, अगर ले सपोज डबल जीरो रह जाए, ठीक है, या वन रह जाए, ठीक है, तो उसका मुझे पोजीशन फाइंड करना है। तो क्या करूँगा मैं, वाइल, एक वाइल लूप लूँगा और ये जो Binary आ रहा है ना, इसमें ऑपरेशन परफॉर्म करूँगा, ठीक है। इसमें ऑपरेशन परफॉर्म करना है कब तक, ये नॉट इक्वल टू जीरो हो जाए तब तक, इक्वल टू का साइन होगा, नॉट इक्वल टू जीरो हो जाए तब तक इसमें ऑपरेशन परफॉर्म करना है। अब क्या करना है, इस नंबर से हमें पहले जीरो चाहिए, ठीक है। तो जीरो कैसे आएगा, कोई भी एक तरह से ये नंबर दिया हुआ है तो नंबर किस में है, इस Binary वाले वेरिएबल में है, सॉरी इस Binary वाले वेरिएबल में। अगर इस नंबर को मॉडुलो टेन करते तो वो रिमाइंडर जीरो दे देगा। कैसे, सॉरी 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 तो इस अगर Binary वाले नंबर को मॉडुलो टेन कर देंगे तो वो हमें रिमाइंडर जीरो देगा, ठीक है। ये रिमाइंडर यहाँ से क्या देगा, जीरो। तो इसको हमें एक वेरिएबल में स्टोर कर लेते हैं, ये रिमाइंडर दे रहा है तो आर को हम रिमाइंडर कहते हैं, ठीक है। आर वेरिएबल लिए जो रिमाइंडर को स्टोर कर रहा है, तो आर में अभी जीरो आ गया, ठीक है। अब हमें करना क्या है, फिर से डायग्राम देखो, जैसे हमें जीरो मिला, जैसे हमें जीरो मिला उसको टू से मल्टीप्लाई कर देना है और टू का पावर फिर जीरो से मल्टीप्लाई करना है। टू के साथ उसका पावर जीरो होना चाहिए। जीरो अगर टू का पावर जीरो क्या होता है, वन होता है, ठीक है। तो हम डायरेक्ट वन भी लिख सकते हैं, बट क्या हो जाएगा सिर्फ एक केस के लिए, लेकिन फिर अगला केस में टू का पावर वन होना चाहिए, टू का पावर टू होना चाहिए, फिर टू का पावर थ्री होना चाहिए, तो हमें उसको भी ध्यान में देना है। अगर देखो यहाँ पे एक चीज़ और समझो, टू का पावर थ्री हो रहा है मतलब क्या, टू थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई हो रहा है, और टू का पावर टू हो रहा है तो टू टू टाइम्स मल्टीप्लाई हो रहा है। टू का पावर अगर फाइव हो तो टू फाइव टाइम्स मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है टू का पावर जीरो है तो टू एक बार भी मल्टीप्लाई नहीं होगा, ठीक है। अब प्रोग्राम में आओ तो जीरो आ गया, ठीक है। अब हमें पता है कि इसका पोजीशन वैल्यू क्या है, रिलेटिव पोजीशन क्या है, जीरो, जीरो का जीरो ही है, वन का वन है, फिर जीरो का टू है और वन का थ्री है। तो इस जीरो को, जीरो किसमें स्टोर है, आर में, आर में स्टोर है, ठीक है। इसको क्या करना है, हमें टू के पावर से मल्टीप्लाई करना है, तो टू का पावर चाहिए हमें, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, पाव नाम का एक मेथड बनाता हूँ जो टू के पावर से इस नंबर को मल्टीप्लाई करेगा। इसे अभी इस जीरो के लिए टू का पावर जीरो होना चाहिए, तो यहाँ पे हमें जीरो देना होगा। अगर मैं अभी सिर्फ नंबर इनपुट कर दूँ ना तो यहाँ पे एक एरर क्रिएट हो जाएगा। क्या? क्योंकि ये सिर्फ जीरो को ही लेगा। ऐसा होना है कि फिर अगर जीरो के बाद वन आए तो ये नंबर अपने आप जीरो के बाद वन हो जाए, फिर अगर फिर जीरो आएगा तो फिर वन के जगह ये टू हो जाएगा, फिर वन आएगा तो फिर टू के जगह फिर ये थ्री हो जाएगा। तो हमें वैसा चेंज करना है। तो ये एक तरह से पावर आ रहा है ना, तो मैं क्या करता हूँ, एक पावर नाम का इंट पाव, ठीक है, पावर, पावर ले लेता हूँ, पावर की वैल्यू मैं जीरो दे देता हूँ, ठीक है, और उस पावर को मैं यहाँ पे कॉल कर लेता हूँ। तो अब देखो आर जो जीरो आया उसको हम, ये जो मेथड है पाव, वो क्या करेगा, टू का पावर फाइंड करके देगा। तो टू का पावर कितना, जीरो, अभी इनिशियली जीरो है, पावर की वैल्यू जीरो है, तो टू का पावर जीरो जो भी वैल्यू होगा वो पाव हमें रिटर्न करके देगा। ये पाव नाम का मेथड, इस पाव मा-, इस पाव को अभी तक हमने डिफाइन नहीं किया, अभी ये बस इन, इसे हमें कॉल किया है, ठीक है, सॉरी। अब ये जो आ गया, ठीक है, तो इसको हम एक वेरिएबल में रखेंगे। तो एक्चुअल में देखो ये जो हमें क्या होगा, टू का आ, मतलब ये जो क्या होगा, जीरो इंटू टू का पावर जीरो से मल्टीप्लाई होगा और सम होगा, तो एक्चुअल में हमें क्या देगा, एक Decimal वैल्यू देगा। तो अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे इंट एक Decimal नाम का, एक Decimal नाम का वेरिएबल बनाते हैं और इसको हम अभी जीरो से असाइन कर दें, ठीक है, जीरो से असाइन करते हैं और हम यहाँ पे Decimal को कॉल करते हैं और ये जो पावर वाला है और जो आर से रिमाइंडर से मल्टीप्लाई हो रहा है, जो पोजीशन निकाल निकाल के ला रहा है, उसको यहाँ से Decimal में ऐड कर देते हैं। तो अब देखो यहाँ पे एक्चुअल में क्या हो रहा है, यहाँ पे सेमीकोलन दे देता हूँ।
अभी भी Decimal का वैल्यू जीरो है, अभी हमें पता नहीं कि Decimal क्या है, तो इसलिए हमें इनिशियली मान लिया जीरो है। तो जीरो प्लस आर, आर में अभी जीरो आया, पावर टू, टू का पावर जीरो हमें पता है इसका पोजीशन क्या है जीरो, टू का पावर जीरो वन देगा, तो आर का वैल्यू जीरो इंटू टू का पावर जीरो वन, तो ये जीरो हो गया, तो ये जीरो हो जाएगा। Decimal अभी भी zero, zero plus zero zero ही रहेगा, ठीक है। अब क्या करना है, पहले तो हम इस पावर को बना लेते हैं, ठीक है। टू का पावर जीरो कैसे आएगा, तो इस मेथड को हम क्रिएट कर लेते हैं। सॉरी, मेथड क्रिएट कर, अरे भाई क्या हो गया, मेथड को क्रिएट करते हैं, ठीक है, मेथड को क्रिएट करते हैं। देखिए ये जो मेथड है पाव, वो दो तरह का, दो, दो आर्ग्यूमेंट ले रहा था, एक दोनों इंटीजर टाइप का, टू भी एक अपने आप में इंटीजर था और जो पावर है वो भी इंटीजर टाइप का है, ठीक है। इसीलिए जो मेथड यहाँ क्रिएट हुआ उसमें दो पैरामीटर है, इंटीजर टाइप के दो पैरामीटर हैं, और उसका जो रिटर्न टाइप था वो Decimal, Decimal क्या था वो भी इंटीजर टाइप का था, इसीलिए यहाँ पे रिटर्न टाइप Decimal है, सॉरी इंटीजर है। अब पावर कैसे फाइंड करना है, तो अगर मान लो जो पावर, ये जो पावर है उसका पावर की वैल्यू अगर जीरो रहा तो हम यहाँ पे चेक कर लेंगे, ठीक है। आ, क्या करना है, अगर पावर जीरो है तो यहाँ पे हम एक वेरिएबल क्रिएट करते हैं पी डब्ल्यू, ये अलग पावर है, ठीक है, जो पावर फाइंड करके देगा, इसको हम वन बना लेते हैं, ठीक है, और रिटर्न कर देते हैं पावर को। सिंपल सा बात है, अगर ये जीरो आएगा, अगर अभी तो इंट में आई में टू ही है ना, एक तरह से टू है, तो इसका काम मुझे नहीं है, जो भी काम करना है मुझे इस पावर वाले में, ठीक है। तो अगर पावर जीरो होगा तो सिंपल सा P, P W one one हो जाएगा और यहाँ से पावर वन रिटर्न हो जाएगा। अगर अदर देन पावर अगर जीरो की जगह कुछ और आता है, मान लो वन और टू आया, तो क्या करना है, हम एक वाइल लूप यहाँ क्रिएट करेंगे और इस पावर नाम के वेरिएबल, इस पावर नाम के वेरिएबल में ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे तब तक जब तक ये जीरो ना हो जाए, चाहे ये जीरो से बड़ा रहे, इस पर हम जीरो से बड़ा रखेंगे, ठीक है, जीरो से बड़ा, क्योंकि जीरो का केस तो हमने ये पावर वन ला ही कर दिया, ठीक है, मतलब वन रिटर्न कर देगा, क्योंकि किसी की भी नंबर का पावर अगर जीरो है तो वो वन रिटर्न करता है। अब इस वाइल लूप की बॉडी क्रिएट कर देते हैं, तब तक करना जब तक पावर जीरो से बड़ा है। अब हमने कहा था अगर टू का पावर वन होता है, टू का पावर टू होता है तो टू टू टाइम्स मल्टीप्लाई होता है, टू का पावर थ्री होता है तो two two times three times multiply होता है, टू का पावर फाइव होता है तो टू फाइव टाइम्स मल्टीप्लाई होता है। तो अगर यहाँ पे टू का पावर जीरो है तो ये तो सिंपल सा वन रिटर्न करेगा, क्योंकि अगर ये वाइल लूप, वाइल लूप तो चलेगा, चलेगा नहीं, क्योंकि जीरो ग्रेटर देन जीरो रहेगा नहीं, तो सिंपल यहाँ से वन रिटर्न हो जाएगा। लेट्स सपोज पावर की वैल्यू टू है, लेट्स सपोज यहाँ हम पावर की वैल्यू टू रख रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होना है, आई में अभी भी ले सपोज टू में आपको कन्फ्यूजन होगा, तो यहाँ पे जो वैल्यू आया हमें टू का पावर चाहिए, तो आई में टू आ गया है, जो आई की वैल्यू है यहाँ से टू आई है, और ले सपोज पावर हमें थ्री चाहिए, थ्री चाहिए तो टू का पावर थ्री एट होता है। अब देखो वाइल लूप कैसे काम करेगा, ये तो पहले यहाँ जाएगा इस लाइन में, ठीक है, और ये कमेंट लाइन हटेगा यहाँ से। अब देखो पावर, पावर की वैल्यू थ्री है, तो थ्री क्या जीरो से बड़ा है? है। तो क्या करना है, इस जो पावर नाम का वेरिएबल है, ठीक है, उसको वहाँ पे ये जो आई है ना, आई में क्या है टू, उससे उसको मल्टीप्लाई करो, और फिर क्या करो, कुछ नहीं, यहाँ पे पावर को माइनस माइनस कर दो। क्यों कर रहा हूँ अभी देखो आप, पावर की वैल्यू क्या है थ्री, तो यहाँ पे अब चेक हुआ क्या थ्री जीरो से बड़ा है, ट्रू, तो ये लाइन में आएगा। अब यहाँ पे पी डब्ल्यू की वैल्यू क्या है वन, वन इंटू टू, यहाँ पे क्या हो रहा है वन इंटू टू, ये क्या दिया टू। अभी देखो यहाँ टू का पावर थ्री हम फाइंड कर रहे हैं, तो टू का पावर थ्री एट होता है। अभी देखो यहाँ पे एट मिल जाएगा, ठीक है। अभी ये यहाँ पे टू हो गया और पावर की वैल्यू क्या थी थ्री, तो यहाँ पे इस लाइन में आया तो पावर माइनस माइनस मतलब थ्री माइनस वन, ये क्या हो गया टू हुआ। अभी भी वाइल लूप के अंदर ही है, ठीक है। पावर फिर यहाँ पे गया, क्या टू जीरो से बड़ा है, हाँ है, तो फिर यहाँ पे आओ। अभी पी डब्ल्यू में क्या है टू, टू इंटू आई, आई की वैल्यू हमें कांस्टेंट ही है, वो टू है, सॉरी यहाँ पे होगा वो टू है, तो टू इंटू टू क्या हो गया फोर हुआ। अभी पावर की वैल्यू क्या है टू, तो टू माइनस वन क्या होगा वन। अब फिर ये वाइल लूप के पास जाएगा, क्या वन जीरो से बड़ा है ट्रू, तो फिर यहाँ पे आएगा। अब पी डब्ल्यू, पी डब्ल्यू की वैल्यू क्या है अभी फोर है, फोर इंटू आई, आई, आई की वैल्यू क्या है टू, तो फोर इंटू टू ये क्या देगा एट। अब फिर इस लाइन में आएगा, अभी पावर की वैल्यू क्या है वन, वन माइनस वन ये क्या हो गया जीरो, जीरो हो गया। फिर ये वाइल लूप के पास गया, क्या जीरो जीरो से बड़ा है नहीं, तो वाइल लूप की बॉडी खत्म, कंडीशन फेल। अब फिर यहाँ से पी डब्ल्यू रिटर्न होगा, तो अब यहाँ देखो पी डब्ल्यू जो रिटर्न होगा वहाँ वन अभी रिटर्न नहीं होगा, क्यों, क्योंकि यहाँ पे इस लाइन में पी डब्ल्यू की वैल्यू चेंज होके वन से एट हो गया है, तो यहाँ से एट रिटर्न हो जाएगा। सिमिलरली अगर यहाँ पे जीरो होता, जीरो होता तो फर्स्ट लाइन में ही ये वाइल लूप नहीं चलता और पी डब्ल्यू की वैल्यू यहाँ से वन रिटर्न हो जाती। तो इस तरीके से यहाँ से पावर कैलकुलेट हो रहा है, ठीक है, पावर यहाँ से कैलकुलेट हुआ। उसके बाद क्या हुआ, जो दो का पावर जीरो आया, टू का पावर जीरो वन होता है, वन देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, Decimal का वैल्यू जीरो है, प्लस हो रहा है, आर की वैल्यू क्या है, आर में जीरो है, प्लस नहीं अभी यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा, टू का पावर जीरो यहाँ से वन मिला, ये फाइनली क्या मिला, जीरो। ठीक है, तो इस तरीके से अभी सिर्फ ये जीरो के लिए हुआ। फिर अब हमें यहाँ से वन का भी तो फाइंड करना है, तो क्या करना होगा यहाँ पे, ये जो Binary है ना, ये जो Binary है इसको डिवाइड कर दो टेन से, तो क्वोशेंट क्या मिलेगा, क्वोशेंट अगर Binary में क्या one zero one zero divide by ten करेंगे तो क्वोशेंट क्या आएगा, one zero one. One zero one आया तो इसको हमें एक वेरिएबल में स्टोर करना होगा, इसलिए अभी यहाँ पे एरर आ रहा है, तो हम उसको इसी Binary में स्टोर कर दिए। अभी Binary में वन जीरो वन है, तो फिर ये वाइल लूप के पास किया, क्या वन जीरो वन जीरो के बराबर नहीं है, ट्रू, तो फिर ये वाला लाइन चलेगा Binary मॉडुलो टेन। अभी Binary में क्या है वन जीरो वन, अब वन जीरो वन मॉडुलो यहाँ पे टेन होगा तो रिमाइंडर क्या मिले, क्या मिलेगा, वन मिलेगा। जब वन मिला तो अब इस लाइन पे आएगा, फिर टू का पावर वन, अभी क्या हो जाएगा, देखो Decimal की वैल्यू अभी भी जीरो है, अभी भी Decimal की वैल्यू जीरो है, लेकिन यहाँ पे आर की वैल्यू क्या हो गई, वन, वन इंटू इंटू अब टू का पावर, इस वन का पोजीशन क्या है, इस वन का पोजीशन है वन, तो टू का पावर वन क्या होता है, टू, तो ये हमें क्या देगा, वन इंटू टू, ये मिलेगा टू। ठीक है, उसी तरीके से फिर ये कैलकुलेट होगा, कैलकुलेट होगा तो अब वन जीरो वन डिवाइड, अभी Binary की वैल्यू क्या थी वन जीरो वन, फिर one zero one divide by ten होगा तो यहाँ से क्वोशेंट क्या मिलेगा, यहाँ से मिलेगा टेन होगा तो यहाँ से क्वोशेंट वैल्यू मिलेगा, क्वोशेंट टेन मिलेगा, टेन मिला, फिर ये वाइल लूप के पास गया, क्या टेन जीरो के बराबर नहीं है, ट्रू, तो फिर ये Binary के पास आएगा यहाँ पे, फिर टेन मॉडुलो टेन होगा तो रिमाइंडर क्या मिलेगा, रिमाइंडर मिलेगा जीरो, रिमाइंडर मिला जीरो। ठीक है, रिमाइंडर जीरो मिला तो फिर इस Decimal वाले के पास आया, रिमाइंडर अभी जीरो मिला। अब हमारे Decimal के पास क्या है, Decimal की वैल्यू टू है। ठीक है, Decimal की वैल्यू टू है, इसको मैं इरेज कर देता हूँ यहाँ से, Decimal की वैल्यू टू हुई ना, तो टू प्लस, अब देखो आर की वैल्यू क्या है, जीरो, जीरो इंटू समथिंग क्या होगा, अभी यहाँ मल्टीप्लाई होगा तो जीरो ही हो जाएगा, तो ये वाला केस हम अभी टू ही रहने देते हैं। ठीक है, ये टू हो गया। उसके बाद फिर यहाँ पे आया, अभी Binary में टेन है तो टेन डिवाइडेड बाई टेन, तो क्वेश्चन क्या मिलेगा, वन, वन मिला तो फिर ये वाइल लूप के पास गया। ठीक है, क्या वन जीरो के बराबर नहीं है, ट्रू, तो फिर अब ये यहाँ पे आएगा तो यहाँ होगा वन मॉडुलो टेन। ठीक है, तो रिमाइंडर क्या मिलेगा, जीरो।
रिमाइंडर नहीं रिमाइंडर मिलेगा one sorry one modulo ten remainder मिलेगा वन ठीक है। अब Decimal में आएगा, Decimal में अभी भी टू है, टू प्लस आर की वैल्यू क्या है वन। अब टू, टू का पावर, अब इस वन का पोजीशन क्या है, तो वन का पोजीशन है थ्री, तो वन इंटू टू का पावर थ्री, तो टू का पावर थ्री क्या होता है eight, one into one into eight, ये क्या हो जाएगा टेन। यहाँ पे ये सम होके क्या मिलेगा टेन, ठीक है, टेन मिला। फिर यहाँ पे आया वन डिवाइडेड बाई टेन हुआ, यहाँ पे मिला क्वोशेंट जीरो। अब फिर ये वाइल लूप में गया, क्या जीरो जीरो के बराबर नहीं है, फॉल्स हो गया ये कंडीशन, तो ये कंडीशन से बाहर हुए। अब देखो इस Decimal वाले वेरिएबल में सारा ऑपरेशन स्टोर है, तो इस Decimal को हम यहाँ से रिटर्न कर देंगे, रिटर्न करना है Decimal को, ठीक है। इस Decimal में क्या स्टोर है टेन, तो यहाँ से ये टेन रिटर्न होगा, ठीक है, और ये इस वेरिएबल में असाइन करेगा और ये यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा। चलिए इसे हम रन करके देखते हैं। ओह, रन हो रहा है। Enter a binary number one zero one zero, decimal of binary one zero one zero is two. क्यों हो रहा है उसको हम देखते हैं यहाँ पे। यहाँ पे क्यों हो रहा है, इसको मिनिमाइज कर लेते हैं। अब देखते हैं, हाँ टू क्यों आ रहा है, टू नहीं आना चाहिए, ये यहाँ से ये रिटर्न होना चाहिए। ये कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट तो सही है। हम्म, हम्म, क्यों हो रहा है, क्योंकि ये पावर हमेशा जीरो रह जा रहा है, इस पावर को हमने बढ़ाया नहीं ना। देखो हर टाइम यहाँ पे टू क्यों रिटर्न हुआ, टू तो एक ही बार मिला ना, इसीलिए टू आ रहा है, क्योंकि इस पावर को हमने कुछ करा नहीं, पावर हमेशा जीरो ही रहा है। तो इस पावर को हमें बढ़ाना भी तो होगा। देखो पावर हमने बस ऑरली बोल दिया कि पावर बढ़ रहा है, बट हमने पावर कभी बढ़ाया नहीं। इनिशियली जब जीरो मिला था तो पावर की वैल्यू जीरो हो गई थी, फिर वो जीरो वाला जब कहानी ख़त्म हुआ तो पावर प्लस प्लस हुआ, तो जीरो के बाद वो वन हुआ। फिर जब वहाँ पे वन जीरो वन मिला था, ठीक है, और जब यहाँ से वन आया था तो इस पावर की वैल्यू वन हो गई थी। अब देखो इसे हम रन करते हैं, enter a binary number one zero one zero, देखो decimal of binary one zero one is ten. मैं फिर से कोई एक और Binary नंबर लेता हूँ, ठीक है। So decimal of binary this is one eighty five. अब इसे क्रॉस वेरीफाई कर सकते हो, ये आपकी, आपके लिए टास्क रहा।